अगर ऐसा हो सकता कि हम अपने एटमॉस्फेयर से निकल के ऊपर जाते और हवा स्पेस में एक सोलर सेल प्लांट लगाते तो हमें जितनी एनर्जी दुनिया पे मिलती है उससे दुगनी एनर्जी स्पेस अपने एटमॉस्फेयर के ऊपर मिलेगी। ठीक है, इस पहले भी मैंने इस बारे में बात की थी, क्योंकि एटमॉस्फेयर से गुजर के जब सूरज की शुआएँ आती हैं तो उसमें से काफ़ी सारा लॉस लॉस तो क्या है, बहरहाल एब्जॉर्प्शन है, रिफ्लेक्शन है, जो मैं अभी बताऊंगा कि वो क्या है, तो वो हो सकता है। और एक ये है ऐसा एक प्रपोजल कि किसी तरीके से वहाँ एटमॉस्फेयर के ऊपर जो है, एटमॉस्फेयर कितना चलता है, पचास फिफ्टी थाउजेंड मीटर तक के या सिक्सटी थाउजेंड मीटर तक के चलता है, उसके ऊपर जाके एक लगा दें, वहाँ पे एक स्पेस स्टेशन बना दें, वहाँ पे सोलर सेल प्लांट लगा दें, फिर माइक्रोवेव के ज़रिए जितना भी पावर जनरेट हो वो यहाँ पे भेजते रहें दुनिया के अंदर। तो ये एक प्लान है, लेकिन ऑब्वियसली वो बहुत ही एक्सपेंसिव है, इस वजह से वो अभी तक कि उसकी फीजिबिलिटी नहीं हुई, लेकिन ये हो सकता है। तो ये क्या होता है सूरज के साथ, सूरज की शुआओं के साथ जब वो एटमॉस्फेयर के साथ गुजरती हैं, तो वो कहानी जिसका मैंने पहले बताया इंसुलेशन के बारे में, कि इंसुलेशन कितनी एनर्जी सूरज की दुनिया पे पड़ती है और कितनी एनर्जी जो है वो एटमॉस्फेयर के ऊपर पड़ती है, उनको कंपेयर करें तो वो जो बैलेंस निकलता है ना, उसका एक नाम है Earth's Albedo, कि कितनी एनर्जी आई दुनिया में और कितनी एनर्जी रही दुनिया में और कितनी एनर्जी बाहर चली गई दुनिया से। ये Earth's Albedo कहते हैं। उसको अगर समझ लें तो फिर सोलर एनर्जी को समझने में आसानी हो जाती है। तो ये देखें, ऊपर से वो सारी एनर्जी आ रही है, hundred percent radiation, solar radiation आ रही है, उसमें से कुछ फीसद जो है वो या तो एटमॉस्फेयर से रिफ्लेक्ट हो जाती है, एटमॉस्फेयर सारी हवा वगैरह सब गर्द कट्टा हवा वगैरह सारी उसमें आ जाती है, जैसे मैं बताया फिफ्टी थाउजेंड के करीब आसपास, मुझे एग्जैक्टली नंबर नहीं पता लेकिन इतना देख लें, तो वो रिफ्लेक्ट हो जाती है कुछ वहाँ से, कुछ बादल होते हैं कहीं कहीं तो वहाँ से बादलों से रिफ्लेक्ट हो जाती है, फिर ज़मीन पे आके ज़मीन से रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है ना। ये तीस फीसद जो है, ये जो है सारी रिफ्लेक्ट हो गई। राइट साइड पे देख लें, वो बीस फीसद जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती हैं, जितना भी हवा में जितने भी चीज़ें हैं ना अपने एटमॉस्फेयर के अंदर, वो बीस फीसद एनर्जी उसमें एब्जॉर्ब हो गई। कोई भी जो अब जब जाके हम एयर क्वालिटी की बात करेंगे अगले कुछ अगले मॉड्यूल्स के अंदर, तो उसमें देखेंगे कि यूवी का क्या फ़र्क पड़ता है, इससे कितनी सारी एनर्जी जो है, यूवी जो है वो ओजोन और यूवी का जो कनेक्शन है ना, कि ओजोन होती है तो कितना एब्जॉर्ब कर लेती है, वो सारा एटमॉस्फेयर में ही एब्जॉर्ब होता है ना, ओजोन एटमॉस्फेयर में ही होती है। तो वो बीस फीसद ये हो गया, उन्नीस फीसद, तो इनको मिला लें तो पचास फीसद जो एनर्जी आई थी ऊपर से नीचे, वो तो जो ये पहुंची अगर थोड़ी बहुत तो वो भी रिफ्लेक्ट हो गई पचास फीसद, बाकी बची पचास फीसद जिसका हिसाब किताब करना है वो इसका हिसाब किताब करते हैं। तो ये जो पचास या इक्यावन फीसद जो नीचे लिखा होता है, जो एब्जॉर्ब होता है सरफेस में, वो कहाँ जाती है उसको भी देखें। और ये कंप्लीट पिक्चर है Earth's Albedo की। लेफ्ट साइड से देखें, वो कलर भी देखें, इनका कलर का भी एक वो स्कीम है। लेफ्ट से कलर येलो पे आ रही है, ये विजिबल लाइट आ रही है, थोड़ी बहुत इसमें इंफ्रारेड है, बाकी नहीं है, सारी विजिबल लाइट आ रही है। पचास फीसद उड़ गई, जो मैंने पिछले स्लाइड में आपको बता दी थी कि पचास फीसद रिफ्लेक्ट हो गई है, एब्जॉर्ब हो गई है, जो कुछ भी हो गई वो हो गई। पचास फीसद बची है जो ज़मीन के अंदर आएगी। अब आप ज़रा सोचें कि पचास फीसद सूरज की रोशनी, वो उसकी एनर्जी कैलकुलेशन अभी करते हैं इंसोलेशन की, कि अगर वो पड़ती रहे सूरज में तो, तो ज़मीन में, तो ज़मीन तो गर्म होते चले जाएगी। अगर गर्म होती चली गई तो फिर इंसान रहेंगे कैसे यहाँ पे, पानी ख़त्म हो जाएगा, ज़िंदगी मुश्किल हो जाएगी रहना यहाँ पे। तो इस वजह से जो जो जितनी भी आती है ना यहाँ पे सूरज की गर्मी अर्थ में, वो कुछ एब्जॉर्ब होती है, बाकी फिर वापस चली जाती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है, रिफ्लेक्ट नहीं डिसॉल्व हो जाती है। मतलब आई अंदर, एब्जॉर्ब हुई, और एब्जॉर्ब होने के बाद जब टेम्परेचर ज़्यादा हुआ तो वो फिर वापस चली गई। अब वापस जाने का रंग देखें, लाल। क्यों? जो येलो है उसकी एनर्जी ज़्यादा है, लाल की एनर्जी कम है। तो जो वापस जाने वाली एनर्जी होती है वो ज़्यादातर इंफ्रारेड होती है। ये तो अभी रेड तो सिर्फ आपको दिखाने के लिए बताया, लेकिन चूंकि सिर्फ गर्मी होती है, लेफ्ट पे जो आ रही है वो तो देखने वाली शुआएँ हैं जिसको नज़र भी आ जाता है, जो जाने वाली शुआएँ वो नज़र नहीं आती। इस वजह से इंफ्रा, बिलो रेड, इंफ्रारेड उसको कहते हैं, तो वो उससे चली जाती हैं वो। अब उससे ये बैलेंस हो जाता है कि इतनी आ रही है और इतनी जा रही है, तो ज़मीन का टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा घटता बढ़ता नहीं है, वो कांस्टेंट रहता है, वो बीस पच्चीस सेंटीग्रेड के आसपास। थोड़ा बहुत अब लोकली यकीनन चेंज हो जाता है, लेकिन ऑन एन एवरेज ये है टेम्परेचर। अब क्या होता है कि ये जो बाहर जा रही है ना, जो इंफ्रारेड जो वापस डिसॉल्व होके, उसका एक बड़ा प्रॉब्लम ये है। अब अगर देखें आप आ, आप बाहर गर्मी में गाड़ी खड़ी कर रहे हैं अपनी, तो जो विजिबल लाइट है वो तो आपकी विंडो से अंदर आ जाती है, ठीक है ना, सब बंद कर लें, रोशनी तो अंदर आ गई, रोशनी अब वो सीट पे पड़ी, स्टीयरिंग व्हील पे पड़ी, आगे सारी चीज़ों के ऊपर पड़ी, और वो विजिबल लाइट एब्जॉर्प्शन की वजह से उसकी एनर्जी कम हो गई, अब वो इंफ्रारेड बन गई। इंफ्रारेड की एनर्जी कम है ना, तो अब वो इंफ्रारेड जो है वो फिर आपके शीशों से बाहर नहीं जा सकती। इसका मतलब सारी एनर्जी जो है एक्यूमुलेट होती जाएगी अंदर ही अंदर, अंदर ही अंदर। तो अंदर का टेम्परेचर कभी कभी 150 डिग्री तक के पहुंच सकता है, सेंटीग्रेड की बात कर रहा हूँ, 150 डिग्री। पानी रखेंगे तो पानी बॉयल हो जाएगा, कई जगह ऐसा होता है कि लोग बच्चों को गलती से छोड़ के चले जाते हैं तो बच्चे आ, को मुश्किल पड़ जाती है। एनिमल्स वगैरह, कुत्ते वुत्ते जो होते हैं लोगों के पास, कभी कभी वो मर जाते हैं। इसकी वजह यही है कि सूरज आता है रोशनी विजिबल लाइट में और जाता है वो फिर चेंज हो जाता है इंफ्रारेड में, तो बाहर नहीं निकल सकता, अंदर की गर्मी बढ़ जाती है। यही ज़मीन की भी कहानी है। अब वो शीशा जिसकी शीशे की बात कर रहे थे वो वो अपना एटमॉस्फेयर है, है? अगर वो एटमॉस्फेयर उनको जाने दे तो वो चली जाती हैं। अगर एटमॉस्फेयर की ऐसी कंडीशन हो जाए कि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा पड़ गई तो फिर वो बाहर नहीं जा सकती। तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट इसकी बात करते हैं ना लोग, ये है ग्रीन हाउस इफेक्ट। इस पर हम बहुत ज़्यादा तफसील से बाद में बात करेंगे। तो उस ग्रीन हाउस की वजह से जो लाल वाली जो जो एरो बाहर जाने वाली होती है वो बिल्कुल स्टॉप हो जाती है, तो सारी गर्मी फिर अंदर की अंदर रह जाती है। उससे बहुत बहुत बड़े इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं। ये इसकी बात कर रहा था कि जो इंसुलेशन हमने कैलकुलेट की थी पहले, कैलकुलेट करने की शुरू की थी, उसको आखिर करें। अब मैं पूरी इसकी कैलकुलेशन में तो नहीं जाऊंगा। जैसे मैंने आपको बताया था कि जो टोटल एक सेंटीमीटर पे दो calories per centimetre square per minute इतनी रोशनी आती है, लेकिन वो ऊपर जब ज़मीन तक पहुंचते पहुंचते उसकी एक चौथाई रह जाती है, आधी कैलोरी रह, रह जाती है। उसको कैलकुलेट करें, मिनट को सेकंड में बदलें, कैलोरीज को जूल में चेंज करें, सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में चेंज करें, वाट को जूल्स पर सेकंड में चेंज करें, तो जो नतीजा आया ना 164 वाट्स पर मीटर स्क्वायर, ये इतना ज़मीन पे आती है। अब उसको आप पाकिस्तान के से के एरिया से ज़रब कर दें या अमेरिका के एरिया से ज़रब कर दें, तो अमेरिका के हिसाब से जो है वो 5.6 times 10 to the 19 BTU per year, इतनी energy, 10 to the 19 BTU per year, it's a huge number, huge enormous number. जो इनकी ज़रूरत है वो 10 to the 17, two orders of magnitude, 100 गुना ज़्यादा जितनी हमें ज़रूरत पड़ती है उसकी सूरज से एनर्जी मिल जाती है। तो सिर्फ सूरज की एनर्जी अगर किसी तरीके से इस्तेमाल की जा सके तो हमारी तमाम ज़रूरियात को पूरी कर देगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्यों? उसकी वजह कन्वर्जन। उसको चेंज कैसे करेंगे? जाके आप आ, सर्दियों में बाहर सेक तो सकते हैं सूरज की वजह से, है ना, लेकिन उससे फिर खाना बनाना ज़रा मुश्किल हो जाएगा। शायद फोकस करके खाना भी बना लें, लेकिन उससे बिजली बनानी ज़रा मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि फिर सोलर सेल की ज़रूरत होगी। तो सारी सिर्फ सूरज की शुआओं से ज़िंदगी नहीं चल सकती। उसको जो कन्वर्जन है ना, उसको फिर देखना पड़ता है। ये सारा फोटोवोल्टेइक सोलर सेल्स का काम जो है वो सारा ये कन्वर्जन है, जिसको हम अगले मॉड्यूल में समझाएंगे।